भाई एक कमेंट मेरे पास में काफ़ी दिनों से आ रहा है, ये जानना चाहते हैं ची पावर के बारे में। ताई ची दरअसल ये एक चाइनीज़ वर्ड है। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात मैं आपको बता दूं, और वो है ये कि जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं तो मेरे पास में बहुत सारे कमेंट आते हैं। लगभग 24 घंटे में 100 से ऊपर कमेंट होते हैं। तो ऐसे में अगर 100 कमेंट हैं तो 100 कमेंट में 40-50 तो टॉपिक होते ही हैं, और मैं एक महीने में तकरीबन 7-8 वीडियो से ज़्यादा नहीं डाल पाता। तो ऐसे में आपकी कमेंट पर वीडियो आने में काफ़ी टाइम लग सकता है, तो पेशेंस थोड़ा बनाए रखिए और जो टॉपिक मुझे अच्छे लगते हैं उन पर वीडियो बना ही देता हूँ। तो चलिए अब पॉइंट पर आते हैं। So what is Tai Chi energy power? ये ताई ची पावर क्या है? देखिए, ध्यान के जरिए प्राण ऊर्जा की मात्रा को बढ़ाकर कोई भी चमत्कार करना संभव है। ये ऊर्जा कुछ इस तरह की है जैसे आपने फिल्मों में देखा ही होगा कि कोई सुपर हीरो किसी विलेन को अपने हाथों के जरिए एक एनर्जी बॉल बनाकर हिट करता है और उसको दूर से ही गिरा देता है बिना हाथ लगाए, और जो उसमें एनर्जी बॉल बनती है उसी को ताई ची पावर कहते हैं। अपने हाथों की मूवमेंट के जरिए एनर्जी बॉल बनाना एक एक्सरसाइज है जिसमें हम भावना शक्ति के द्वारा अपनी लाइफ फोर्स यानी Tai Chi Energy को एक लाइफ फॉर्म दे सकते हैं। अब देखिए, किसी भी तरह की मानसिक शक्ति के निर्माण में लाइफ फोर्स बेहद अहम योगदान निभाता है। ची पावर एक चाइनीज वर्ड है जिसका मतलब लाइफ फोर्स होता है और इसे हिंदी में प्राण ऊर्जा या प्राण शक्ति कहते हैं। अब क्योंकि ये चाइनीज लैंग्वेज से लिया हुआ वर्ड है तो इसलिए इसका प्रयोग medicine, martial art and Chinese meditation में किया जाता है। और आपने कई हॉलीवुड मूवीज में देखा होगा कि मार्शल आर्ट में हीरो मेडिटेशन के जरिए एक ऐसी लाइफ फोर्स क्रिएट करता है और बिना किसी वेपन के अपने दुश्मन को दूरी से भी हरा देता है। और ये Tai Chi Energy हमारे लिए एक इंटरेस्टिंग टॉपिक इसलिए भी है क्योंकि इसे लोगों द्वारा जादू चमत्कार जैसी शक्ति के नजरिए से देखा जाता है। साइकिक पावर डेवलपमेंट यानी मानसिक शक्ति के विकास में ची या कहें लाइफ फोर्स एक अहम रोल निभाती है, और अगर चाहे तो हर कोई इसकी क्रिएशन करके मानसिक शक्ति को बहुत जल्द जागृत कर सकता है। चलिए थोड़ा और गहरा उतरते हैं। Tai Chi Energy पावर है हर प्राणी के जीवन का आधार। प्राण ऊर्जा यानी लाइफ फोर्स को हर व्यक्ति के जीवन का मूल आधार माना जाता है। हर किसी में लाइफ फोर्स थोड़ी बहुत मात्रा में होती ही है, लेकिन कमाल की बात है इसे थोड़े बहुत अभ्यास के द्वारा बढ़ाया भी जा सकता है और इसका इस्तेमाल भी किया जा सकता है। लाइफ फोर्स को हम अलग-अलग फॉर्म में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि magnetic power, attraction power, electric power. जी हाँ, ये बिल्कुल सच है।
आपने देखा होगा, जाने अनजाने कई बार आपने नोटिस किया होगा, ज़्यादातर विंटर सीजन में हमारे अंदर एक इलेक्ट्रिसिटी पैदा हो जाती है और अंधेरे में उसके चिंगारियों को भी देखा होगा। ये हूबहू बिल्कुल वैसी ही इलेक्ट्रिसिटी है जिस इलेक्ट्रिसिटी का प्रयोग आप अपने घर में करते हैं। ये और कुछ नहीं बल्कि लाइफ फोर्स ही है, यानी आपकी प्राण ऊर्जा, और विज्ञान भी इसे साबित कर चुका है। ज़्यादातर मार्शल आर्ट से जुड़ी चाइनीज मूवी में Tai Chi Energy द्वारा दुश्मनों को हराते हुए दिखाया जाता है और हम सोचते हैं कि काश हमारे पास भी ऐसी ही शक्ति होती। कुछ लोग महज इसे एक कल्पना मानते हैं। हाँ, और जैसा इसे मूवी में दिखाया जाता है उस स्तर पर नहीं, लेकिन ऐसी ही पावर की सच्चाई जरूर है। और वैसे भी फिल्मों में बातों को थोड़ा बड़ा चढ़ाकर दिखाया जाता है, लेकिन यह भी सच है कि इससे मिलता जुलता हमारे पास कुछ ना कुछ अद्भुत तो जरूर है। चलिए जान लेते हैं Tai Chi Energy पावर का प्रयोग क्या है और इसका क्या महत्व है। मानसिक शक्ति, सम्मोहन, दूसरों पर अपना आकर्षण छोड़ना, ये सभी प्राण ऊर्जा यानी ताइची पावर से संभव है। अगर आप डेली मेडिटेशन, योगा या प्राणायाम करते हैं तो ये शक्ति आपके अंदर बढ़ती चली जाती है और इसके बाद top exercise to develop tai chi power को एक्टिवेट कर सकते हैं। इसमें आप दूर बैठे किसी भी वस्तु को इशारे से मूव करवाना और किसी दूसरे व्यक्ति से मानसिक संकेतों द्वारा जुड़ना, यह सभी इस लाइफ फोर्स से संभव हैं। और हाँ, Tai Chi Energy को ठीक उसी प्रकार बनाया जाता है जैसे किसी वस्तु के घर्षण के जरिए गर्मी पैदा करना होता है। इस प्राण ऊर्जा को एक खास पैटर्न के जरिए बनाया जाता है। इसमें पैटर्न आपके सांसों और भौतिक स्टेप की खास मूवमेंट हैं, यानी आप सांसों को जितना अंदर रोक सकते हैं आपके अंदर एनर्जी उतनी ही बढ़ती जाती है। हाँ, याद रहे, इसे घर पर ट्राई करने की कोशिश मत करना। कभी आप सांस रोकने के इस प्रयोग में अपनी सांसों को सच में ही रोक लें। ये सभी चीजें एक मास्टर ही करवा सकता है, यानी गुरु। और मानसिक शक्तियों जैसे सम्मोहन, अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी में ये प्राण ऊर्जा कैसे काम करती है, आइए जानते हैं। सम्मोहन में आप किसी पर अकेले उसको गाइड करते हुए कंट्रोल नहीं कर सकते, इसलिए आपकी अट्रैक्टिव पर्सनैलिटी और लाइफ फोर्स यानी ताइची पावर का होना बेहद जरूरी है। इस लाइफ फोर्स का किसी पर भी पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है। मतलब अगर किसी के छूने से आपको आराम मिले, अच्छा लगे, तो समझ लें कि उसकी लाइफ फोर्स की मात्रा सामान्य से थोड़ी ज़्यादा है। किसी व्यक्ति से जुड़ने के बाद आपके दिमाग में उसकी छवि बन जाती है या फिर आपके मन में रह रहकर उसका ही ख्याल आता है, तो समझ जाइए कि उसकी लाइफ फोर्स ने आपको अफेक्ट किया है। और भीड़ में कुछ लोगों की छवि कुछ अलग ही देखी जा सकती है।
यह उनकी लाइफ फोर्स ही होती है जो आपके मस्तिष्क पर अपना प्रभाव छोड़ देती है। और इसका साइकिक प्रयोग कुछ इस तरह से भी हो सकता है, जैसे किसी व्यक्ति का ऑरा फील्ड अगर बिगड़ा हुआ है, उसमें नेगेटिविटी है, तो उसको हटाने के लिए रिकी एक्सपर्ट भी लाइफ फोर्स का इस्तेमाल करते हैं। और इसे करने के लिए वह एक पैटर्न के साथ भावना यानी फीलिंग का इस्तेमाल करते हैं, जिसके जरिए उनकी प्राण ऊर्जा दूसरे व्यक्ति में प्रवेश कर जाती है। यानी अगर आपके भीतर एक स्ट्रॉन्ग पॉजिटिव एनर्जी है तो वो एनर्जी आप दूसरे के अंदर भी ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं और उसका ऑरा सुधार सकते हैं। और पहले के समय में सिद्ध गुरु जो होते थे, केवल उनकी उपस्थिति ही उनका वो शुद्धतम आभा मंडल, वो ऑरा उनके आसपास के वातावरण को नेगेटिव से पॉजिटिव बना देता था। उनकी उपस्थिति ही काफी होती थी, वो उसके लिए कोई भी प्रयास नहीं करते थे। मानसिक शक्ति यानी बिना किसी माध्यम के किसी चीज को प्रभावित करना, या फिर वो चाहे टेलीकिनेसिस हो, टेलीपैथी हो या फिर हिप्नोटिज्म, इन सब में ताई ची पावर कॉमन है। इसी के जरिए वो इस तरह के चमत्कार आसानी से कर सकते हैं। देखिए, अगर आपका इतना सुनने के बाद आपकी इच्छा Tai Chi Energy पावर में इंटरेस्ट है तो इसकी एक्सरसाइज भी जान लेते हैं। और इसके लिए एक्सरसाइज है जिसे आप आसानी से कर सकते हैं। और इसके लिए आप breath meditation, develop chi power physically, focus on chi power जैसी क्रियाएं भी कर सकते हैं। शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक सभी तरह से इसे डेवलप किया जा सकता है। ब्रेथ मेडिटेशन ये सबसे प्राचीन मेथड है जिसके जरिए इन्फानाइट ताई ची पावर क्रिएशन किया जा सकता है। और इसके बारे में ज्यादा जानने के लिए आप South Indian movie Chennai versus China in Hindi dubbed में देख सकते हैं। और इसमें दिखाया गया ये एक आसान तरीका है जिसे सिर्फ नियमित अभ्यास के जरिए ही किया जा सकता है। दरअसल इसमें हर प्रकार का मेडिटेशन सहायक होता है, अब वो चाहे योग निद्रा हो या विपश्यना मेडिटेशन। और दूसरा फिजिकली मेथड, ये मेथड मार्शल आर्ट से जुड़ा हुआ है। मार्शल आर्ट के स्टेप के साथ आपकी ब्रेथ की मूवमेंट जुड़ी होती है। जब आप ऐसा करते हैं तब आपके शरीर के मूवमेंट के साथ साथ ही एक लाइफ फोर्स क्रिएट होती है। ऐसा माना जाता है कि ऐसा होना आपकी बॉडी का वातावरण के साथ फ्रिक्शन की वजह से होता है। इसमें तीन चीजें काम करती हैं, आपकी बॉडी की मूवमेंट और एकाग्रता। नंबर दो, प्राण ऊर्जा, सांसों की लय यानी आपके सांसों की लय पर पकड़, भावना शक्ति द्वारा किसी एक हिस्से पर फोकस करना। एंड तीसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट, एनर्जी का इमेजिनेशन, जिसे करते समय आपकी पूरी एकाग्रता उस लाइफ फोर्स को एक रूप में देखते हैं, एक फॉर्म में देखते हैं। और जब आप तीनों चीजों के अभ्यास में निपुण हो जाते हैं तो आपको ये प्रयोग करते समय एक एनर्जी फील्ड महसूस होने लगती है।
चलिए मैं इसे एक छोटे से एग्जाम्पल से आपको समझा देता हूं, उससे आप आसानी से समझ पाएंगे। आपने फिल्मों में मार्शल आर्टिस्ट को तो देखा ही होगा, उसके पास ही वही कॉमन शरीर है जो हमारे पास है, लेकिन जब एक मार्शल आर्टिस्ट अपनी किक या पंच का इस्तेमाल करता है तो वह मोटी से मोटी वस्तु को तोड़ देता है, एक साथ कई सारी ईंटें तोड़ देता है। अगर यही कोशिश आप करेंगे तो क्या होगा? बिल्कुल इसका उल्टा, आपका हाथ टूट जाएगा। तो असल में वह लाइफ फोर्स का इस्तेमाल कर रहा होता है, वह ऊर्जा को कलेक्ट कर कर एक पर्टिकुलर फोकस करके उस जगह पर पंच से वार करता है, तभी वह चीज टूट जाती है। हाँ, ये वही लाइफ एनर्जी होती है, बट उन्हें इस्तेमाल करना आता है और हम इसका इस्तेमाल नहीं जानते। और इसका अभ्यास तीसरी स्टेज में यानी मेंटल लेवल से भी किया जा सकता है। और यह अभ्यास उन लोगों के लिए है जिनके अंदर लाइफ फोर्स पहले से ही मौजूद होती है, उन्हें ज़रूरत होती है तो बस उसे एक फॉर्म देने की और एक्टिवेट करने की। और इसके लिए सबसे बढ़िया मेथड है अपने बॉडी के अंदर फ्लो हो रहे ब्रेथ पर फोकस करना और उसे एक फॉर्म के रूप में महसूस करना। जिस तरह से हम इसे मार्शल आर्ट में इसे फिजिकली क्रिएट करते हैं, इस अभ्यास में इसे मेंटली रिफॉर्म किया जाता है। इसके लिए आप ध्यान की अवस्था में बैठ जाइए और अपने मस्तिष्क को विचार शून्य बनाने की कोशिश करें और सांसों को यथासंभव न्यूनतम करने की कोशिश करें। अब आप कल्पना करें कि आप अपने पास में एनर्जी फील्ड क्रिएट कर रहे हैं। जितनी स्ट्रांग आपकी मेंटेलिटी होगी, उतनी ही जल्दी आप उस मानसिक अभ्यास को फिजिकली महसूस कर सकते हैं। जैसे कि हाथों के बीच में ऊर्जा के गोले का एहसास होना, शरीर के चारों ओर एनर्जी फील्ड का एहसास होना। इस पावर के जरिए आप न जाने कितने सारे काम कर सकते हैं। यह पावर कई चीज़ों में इस्तेमाल की जा सकती है। एनीवे, ये वीडियो बहुत लंबा हो रहा है, ज़रूरत पड़ी तो इसके बारे में एक वीडियो और बना दूंगा। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.